भाई बाबी परशान होते हैं, तो बहुत बड़ी बात है, बस आप सब लेकिन हम सब भाई बाबी के स्ट्रेंथ हैं, और बस इसी तरह दुआओं में याद रखिए, तो घर आ जाएं, बस मेरी यही आपना करो, हर नमाज में दुआ करो, कि वो जली सो फार और अच्छी से द अब भाई बुखा ठीक हो गया, बस अमी की बात सुने की दिल से रोख के सब आप साथ दे, कि वो जैसे हर बार आपकी दौहों से घर आ जाएं, बस यही दुआ है मेरी, उनकी जल्दी से वो अब कल मेरी पात हुई थे, बहुत बुरा लगा तो आप सिया ही कहता है, जल्द अब दौह करो अब भाई हम सोच भी नहीं सकते कि लेकिन हमें इस बात का शुकर है कि वो ठीक है, हमें शुकून है, बस वो अब भी बीचार आप लोग देती हुए एक हापता से घर नहीं आया है, अब अम्मा के पास जान वीचारा हो दो पहले आप पहले आप अम्मी की त तो चलो अभी स्माइल करके बोलो कि बिलकूल हम लोग सब ठीक है फ्रेंट्स आप सब की दौाएं जो है वो बहुत जादा लग रही हैं काम आरे हैं सब कुछ ठीक हो रहा है लोगा थी बहुता है तुम लोगों को मुझे भरोसा है कि आप ठीक करके अल्ला से दोआ कर लोगा है अभी भावी भाई साथ में ही है और से बाहर निकल गया है तो भाई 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 जितना तो बस फ्रेंट अभी हम ये वीडियो वह समने सी लिए आपको अपडेट करने के लिए बनाए तो हम यह से स्माइल करके सब को बोलो सब कुछ ठीक होगा अला कहता है कि जिनदगी में हर तरह के दिन देता हूं मैं आपको खुशियां भी देता हूं तो हम लोग कितना कब यह से रह टेंग है लेकिन अलाट आपचे से काई देता है अल्ला को भरोसा है हम लों को हमको और सब विचारी तीनौ बच्चों ने जान लगा दी हर किवानर वनकम बैक आप सभी को पता हिए कि बेबी अभी निस्यू में है और कुछ दिन रहना पड़ेगा क्योंकि बेबी तो प्रिमेच्वर हुआ है और कुछ दिन आपड़ेशन में रहना पड़ेगा फिर इंशालला बेबी भी घर चले जाएंगे और आमी आप सबा होस्पिटल आते रहते है और आमी बेबी को देखके बहुत इमोशनल हो जाते हैं घर जाके आमी को बेबी की बहुत याद आते हैं इंशालला बेबी बहुत जल्द घर चले जाएंगे और दिपिका भी आप बहुत अच्छे है भी ठीक है दिपिका की तबियत आप लोग बेबी के लिए दुआ कीज उने हैं बेबी को दुआ कीजिए आप लोग थाकि बेबी जन्दी से ठीक हो जाए और घर चले जाए